Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं एक रंग की बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ। तो देखिए, इसको बनाने के लिए हमें फोर का मल्टीपल प्लस वन फंदा लेना है। पहली सिलाई आपको सारे फंदों को सीधा बुन लेना है, ठीक है। देखिए, बॉर्डर के बाद जब भी आप डिज़ाइन की स्टार्टिंग करें तो फर्स्ट रो में आपको सारे फंदों को सीधा सीधा बुन के कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। देखिए, एक रो हमने उल्टा उल्टा बुन कंप्लीट की, हमारी बेस रो है, ठीक है। अब डिज़ाइन की जो फर्स्ट रो है वो रॉन्ग साइड से स्टार्ट होती है, ठीक है। फर्स्ट रो में आपको सारे फंदों को सीधा सीधा बुनना है। तो हम इन सारे फंदों को सीधा सीधा बुन के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए, फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया। अब सेकेंड रो में देखिए दो फंदे हम उल्टा बुनेंगे, ठीक है, एक दो। अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है, ठीक है। ये जो पहला फंदा है इसको हम दो बार सीधा बुनेंगे, देखिए दो बार लपेट के इस तरह से, ठीक है। ये देखिए ऊन आगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ठीक है। फिर उन पीछे अगले फंदे को फिर से हमें इस तरह से लपेट कर बुनना है। फिर उन आगे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर उन पीछे इसको हम सारे फंदों को इस तरह से लपेट कर बुन लेंगे। फिर उन आगे एक दो तीन, फिर उन पीछे देखिए इसमें हम सारे फंदों को बुन लेंगे, एक दो तीन, उन पीछे देखिए, फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब देखिए थर्ड रो, थर्ड रो में ये जो दो फंदे हमने उल्टे बुने थे सीधे बुने जाएंगे, यानी कि रॉन्ग साइड से जो सीधा दिख रहा है उसको सीधा बुनेंगे। और ये जो फंदा स्किप किया था ना इसको उतार के फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, ठीक है। फिर उन आगे ये फंदा जो लपेटा हुआ इसको उतारेंगे, ऊन आगे तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, ठीक है। तो ऐसे ही इस रो को बनाकर हम कंप्लीट कर लेते हैं, एक दो तीन। अब देखिए फोर्थ सिलाई, दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, ठीक है। ऊन पीछे ये फंदा हम सीधा बुन लेंगे, फिर ऊन आगे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर ऊन पीछे ये फंदा हम सीधा बुनेंगे। देखिए ये जो लपेटा था सीधा, फिर ऊन आगे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ठीक है। फिर ऊन पीछे एक फंदा सीधा। तो ऐसे ही हम लास्ट तक बना लेंगे। तो बना लेते हैं। ये देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब फिफ्थ रो में हम देखिए फिफ्थ रो पे दो सीधा, जो सीधा दिख रहा है उसको सीधा बुन लेंगे और जो फंदा उल्टा दिख रहा है इसको हम उल्टा बुनेंगे, ठीक है। देखिए फिर दो सीधा, सॉरी तीन सीधा, फिर एक उल्टा, फिर तीन सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, ऊन आगे एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे एक दो तीन, फिर ऊन आगे एक फंदा सीधा। तो ऐसे बना लेते हैं हम। ये देखिए अब सिक्स्थ रो, सिक्स्थ रो में ये दो फंदे पहले तो उल्टे, अब ऊन पीछे। अब देखिए वाला यहाँ पे, यहाँ से हम एक फंदा निकालेंगे, ठीक है, फिर इसे सिलाई में इस तरह से लेंगे और इन दोनों को देखिए दोनों फंदों को हमको बैक लूप से सीधा बुन लेना है, ठीक है। फिर उन आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे, देखिए एक दो तीन। ये सिलाई थोड़ी सी आपको टाइट बुननी है। अब देखिए यहाँ से फिर ये इसके नीचे देखिए यहाँ पे आपको एक लूप दिख रहा है, इसके अंदर हम सिलाई को डालेंगे, फंदा निकालेंगे, इसे सिलाई में इस तरह से चढ़ाएंगे और दो फंदों को हम एक साथ बुन लेंगे। फिर ऊन अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ठीक है, फिर ऊन पीछे और फिर ये देखिए यहाँ से हम इस तरह से, ठीक है, तो ऐसे हम लास्ट तक बना लेंगे। तो ये देखिए छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। फिर रो फर्स्ट से हम स्टार्ट करेंगे, डिज़ाइन सेम ऐसी बनेगी, बस अब ये डिज़ाइन जो है इसके बीच में बनेगी, ठीक है। तो रो फर्स्ट में हमने क्या किया था, सारे फंदों को हमने सीधा सीधा बुना था, ठीक है। तो रो फर्स्ट में हम सारे फंदों को सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए अब जो है हमारी डिज़ाइन कैसी बनेगी, देखिए यहाँ पे एक दो तीन और ये चार, हम यहाँ पे चार फंदे बुनेंगे, ऊन पीछे। अब ये जो पहला फंदा है, पांचवा फंदा है, इसको हम दो बार लपेट के बुनेंगे इस तरह से, देखिए एक, फिर ऊन आगे एक दो तीन, तीन फंदे, फिर ऊन पीछे एक फंदे में दो बार, फिर ऊन आगे तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, ऊन पीछे, इसको हम इस तरह से लपेट कर बुनेंगे, फिर ऊन आगे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ठीक है, ऐसे लास्ट तक बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ से हमें, अ, फिर ये फंदे जो हैं जो सीधे हैं वो सीधा ही बुनना है, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ, ये लपेटा हुआ फंदा उतार लेंगे, ठीक है। तो अब आपको कुछ नहीं करना है, जो छः सिलाई हमने नीचे बुनी थी ना वही बनानी है, बस आपका फंदे इधर उधर हो गए हैं। तो मैं वो छः सिलाई बना के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये मैंने इस डिज़ाइन को भी बना लिया है, तो देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है। अब आपको यही छः बारह सिलाइयाँ जो हैं, मेन तो यही है, बस ये ट्रांसफ़र हो रहा है कि ये डिज़ाइन जो है आपके यहाँ के इसके बीच में बन रही है और फिर से यही बनेगी, फिर ये बनेगी। तो इसी तरह से हम डिज़ाइन बना लेंगे। तो मैं एक डिज़ाइन और बना के फिर इसका लुक दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से इस डिज़ाइन का लुक आता है। तो बहुत ही प्यारी डिज़ाइन है, रॉन्ग साइड से इस तरह से दिखती है और राइट साइड से ऐसी। तो मुझे उम्मीद है आपको डिज़ाइन पसंद आएगी। डिज़ाइन पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ कमेंट करके बताना नहीं भूलिएगा कि आपको डिज़ाइन कैसी लगी। Thanks for watching, bye bye.